जेएमएम से नाराज विधायक बैजनाथ राम ने भी बड़ा बयान दिया है। बैजनाथ राम का कहना है कि कांग्रेस के दबाव में उनका नाम मंत्रिमंडल से कटा है। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के समय में ऐसा हाल नहीं था। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि स्वाभिमान पर ठेस पहुंची है और ऐसे में उन्होंने मुख्यमंत्री से कह दिया है कि वो स्वतंत्र रहेंगे।
बीते दिन champai soren cabinet का विस्तार हुआ है और कुछ विधायक की नाराजगी भी खुलकर सामने आई है। हालांकि सबसे महत्वपूर्ण और बड़ा जो नाम कल पूरे दिन जो मीडिया में चर्चाओं में रहा है वो बैजनाथ राम जी हैं। हालांकि उनका अंतिम मोमेंट पे उनका नाम कट गया था। खुद हमारे साथ बैजनाथ राम जी हैं। किन कारणों से आपका अंतिम समय में नाम कटा?
माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा जो बताया गया उसके अनुसार कांग्रेस के दबाव में मेरा नाम अंतिम समय में ड्रॉप किया गया है। और जैसे ड्रॉप होने की सूचना मिली, मैं मुख्यमंत्री के यहाँ गया और उनसे बातचीत की। हमने कहा कि ये निर्णय आपका गलत हो रहा है, ये निर्णय आपको लेना कहीं भी उचित नहीं है, ना पार्टी हित में, ना राज्य हित में और ना ही व्यक्ति हित में। ये सारी चीज़ें जो आप कर रहे हैं दबाव में आके, ये अच्छी बात नहीं है। आप इस पर अपने स्तर से निर्णय लीजिए और मुख्यमंत्री का निर्णय मजबूत होना चाहिए, कमज़ोर नहीं कि किसी के दबाव में आके मुख्यमंत्री अपना निर्णय बदल ले, ये गलत है और इसका आने वाले समय में इसका बहुत बुरा असर पड़ सकता है। और जैसा कि आप देख रहे हैं पूरे राज्य में इस विषय को लेकर उबाल पर है लोग, इसी समाज के अंदर उबाल है। अभी देखिए हमारे सब लोग जिले के आए हैं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के कई संगठनों के लोग आए हैं, अभी हमारे पास बैठे हुए हैं इस बात के लिए कि आखिर आपके साथ ऐसा क्यों हुआ। और सच्चाई तो पूछिए तो मैं मंत्री मांगने गया नहीं था उनको, मैंने कभी मंत्री पद मांगा नहीं। जब मैंने कहा कि हम आपसे अगर मांगे हैं कि हमको बना दीजिए तो आप मुझे बता दें, मैंने कभी आपसे मुख्यमंत्री बनाने का आग्रह नहीं किया। आप स्वतः भेजिए मेरा नाम, और स्वतः भेजने के बाद फिर जब राजभवन से आमंत्रण पत्र आ गया और जब मैं निकल गया घर से उसके लिए, तब अचानक रास्ते में रोककर आप इस तरह की सूचना दे रहे हैं, तो ये बहुत ही गलत निर्णय है और ये आपका जो निर्णय है वो पार्टी के हित में नहीं है।
वहीं champai soren cabinet में जगह नहीं पा सके विधायक बैजनाथ राम नाराज हो गए हैं। उन्होंने खुलकर अपनी नाराजगी भी जाहिर की, जिसके बाद अब बड़े नेता Damage Control में जुट गए हैं। जेएमएम प्रवक्ता मनोज पांडे ने इस मुद्दे पर अपनी प्रतिक्रिया दी है।
स्वाभाविक है, अपनी बातों को रखने का अधिकार सभी को है। उन लोगों ने अपनी बातों को रखा, अपनी भावनाओं से अवगत कराया अपने पार्टी के नेताओं को, आला कमान को। उस पर विचारोपरांत कांग्रेस ने जो निर्णय लिया, तात्कालिक रूप से नाराजगी तो दिखती है, परंतु मुझे पूरा विश्वास है सभी विधायक एक अनुशासित सिपाही हैं कांग्रेस के।
और अनुशासन, एक पार्टी, पुरानी पार्टी, राष्ट्रीय पार्टी, उसमें अनुशासन देखने को मिलता है। मुझे लगता है कि सभी विषयों को, जो भी नाराजगी के विषय हैं, उनको समाप्त कर लिया जाएगा और सभी चीजें सामान्य हो जाएंगी एक दो दिनों के अंदर।
इधर BJP के प्रदेश प्रवक्ता pratul shahdev ने राज्य सरकार पर तंज कसा और कहा कि यह सरकार नहीं, सर्कस और लाफ्टर शो चल रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि नाराज विधायक दूल्हे के फूफा के रोल में हैं।
झारखंड सरकार में जो कुछ भी हो रहा है वो किसी सर्कस या लाफ्टर शो से कम नहीं। सर्कस इसलिए कि जिस तरीके का उछल कूद भाग दौड़ मचा हुआ है कि मंत्रिमंडल गठन बनने के बाद वो एक हास्यास्पद स्थिति उत्पन्न करता है। और कांग्रेस के तो 12 विधायक बिल्कुल दूल्हे की फूफा के रूप में है और उन्होंने नाराजगी अपनी जाहिर की है कि भाई उनके साथ ठीक ट्रीटमेंट नहीं हुआ, उनको मंत्री पद नहीं मिला। सीता सोरेन जी नाराज बताई जा रही है। बैजनाथ राम जी के साथ तो सच में अन्याय हुआ। एक एससी वर्ग का कोई भी प्रतिनिधित्व नहीं देना इस सरकार में एससी विरोधी मानसिकता को दिखाता है। तो भाई मुख्यमंत्री champai soren को स्पष्ट करना चाहिए कि वो बजट सत्र में सुचारू रूप से सरकार को कैसे चलाएंगे।